तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि भैया एचडीएफसी से जब आप लोग पर्सनल लोन लेते हैं तो आप लोगों की जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होती है वो स्टार्ट होती है 10.75 से लेकर 24 परसेंट के बीच में। लेकिन यार इतना इसमें इतना अंतर क्यों आ रहा है दोस्तों? और आप लोगों को यहाँ पर 10.75 की जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, जो हमारे केस में यहाँ पर 10.95 की मिली है, वो आप लोगों को किस प्रकार से मिल सकती है। बात करेंगे भैया इसकी प्रोसेसिंग फीस की, जो प्रोसेसिंग फीस भैया ये पाँच हज़ार रुपये प्लस जीएसटी ले रहे हैं, उसको आप लोग भैया लोन लेते समय माफ कैसे करवा सकते हैं। बात करेंगे भैया आप लोगों को टेन्योर कौन सा लेना चाहिए, डॉक्यूमेंट्स की बात करेंगे भैया आपको कौन कौन से यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स की यहाँ पर आवश्यकता पड़ने वाली है। अभी हम जब अप्लाई करने की बात करेंगे उस समय और इनकी डिटेल में चर्चा करेंगे। तो डॉक्यूमेंट्स के अंदर जैसा कि आपको पता है कि अगर आप लोगों का एचडीएफसी के अंदर बैंक अकाउंट है और अगर आप लोगों को यहाँ पर प्री अप्रूव्ड लोन का ऑफर मिलता है तो वहां पर आपको किसी प्रकार के डॉक्यूमेंट की आवश्यकता नहीं पड़ती है। लेकिन अगर आप लोगों को कोई प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन नहीं मिलता है तो उस कंडीशन के अंदर आपको तीन मंथ का बैंक का स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट होती है, दो आपकी लेटेस्ट की जो सैलरी स्लिप मिलती है और एक आप लोगों को यहाँ पर केवाईसी की जरूरत पड़ती है दोस्तों। अगर आप लोग भैया यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड है तो आप लोगों का जो लोन होता है वो बिजनेस लोन की तरह यहाँ पर कंसिडर किया जाता है। नॉर्मली अगर आप लोग कोई सैलरी पर्सन वाले हैं, चाहे आप लोगों की इनकम भले ही कम है तो भी आप लोगों को यहाँ से लोन मिल सकता है। लेकिन अगर आप लोग पर्सनल खुद का यहाँ पर बिजनेस वगैरह करते हैं तो फिर आप लोगों को यहाँ पर बिजनेस लोन की तरह यहाँ पर ट्रीट किया जाता है दोस्तों। अब भैया अगर आप लोग इन सभी के अंदर भैया अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट के अंदर आप लोग छूट चाहते हैं, प्रोसेसिंग फीस के अंदर आप लोग छूट चाहते हैं, तो आप लोगों को भैया पर तीन चीज़ों के यहाँ पर सख्त आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहले आवश्यकता आपका जो CIBIL स्कोर है वो 720 होना चाहिए कम से कम। ये 900 के पास में जितना होगा उतना ही आप लोगों के लिए बेटर होगा। दूसरा आप लोगों को भैया जो इनकम प्रूफ है वो बिल्कुल स्ट्रांग मजबूत होना चाहिए, नहीं ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों का इनकम प्रूफ होना चाहिए। और तीसरा आप लोगों की रीपेमेंट हिस्ट्री, अगर आप लोगों ने पहले कोई लोन ले रखा है उसको किस प्रकार से आपने रीपेमेंट किया है और उसकी आपकी कौन सी रेट ऑफ इंटरेस्ट लगी है, वो चीज़ें भी यहाँ पर कंसिडर की जाती है दोस्तों। अगर ये तीनों चीज़ें अगर आपकी बेटर है तो आप लोगों को यहाँ पर सबसे बेस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगी और आपकी जो प्रोसेसिंग फीस है वो आप लोगों को यहाँ पर माफ़ भी कर सकते हैं दोस्तों। इसी के साथ में आप लोगों को कोई प्री पेमेंट चार्जेज है, कोई फोर क्लोजर चार्जेज है, उसके अंदर भी आप लोग यहाँ पर निगोशिएशन करवा सकते हैं अगर आप लोगों का प्रोफाइल अच्छा है तो दोस्तों। अब बात करते हैं भैया आप लोगों को अप्लाई कैसे करना चाहिए। तो अप्लाई करने का अगर आपका लोन का अमाउंट है वो बहुत ही कम है, यानी तीन चार लाख रुपए तक अगर आपका लोन का अमाउंट है तो आप लोग भैया इनके साथ में ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। अगर आप लोगों को भैया को प्री अप्रूव्ड ऑफर मिला है तो उसमें तो कोई टेंशन की बात ही नहीं, उसमें तो आपको कोई डॉक्यूमेंट्स ही नहीं लगेगा। लेकिन आपके बैंक खाता भी वहाँ पर नहीं है, फिर भी अगर आप लोग ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो भी आपको इतना ज़्यादा विशेष बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। तो सबसे बेटर अभी आप लोग ऑफलाइन ही जाइए दोस्तों, क्योंकि ऑफलाइन जब आप लोग जाएंगे तो आप लोगों को सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएगी। भैया लोन ले, लेना जितना मुश्किल है उससे चार गुना मुश्किल होता है भैया उसको कम्प्लीटली अच्छे से चुकाना भैया। तो अगर आप लोग लोन वाकई में लेना चाहते हैं, अच्छे से आप लोग सीरियस हैं, तो अगर ये सारी चीज़ें अगर आपके पास में अवेलेबल है तो आप लोग प्लीज़ ऑफलाइन इनके ब्रांच में जाइए, वहीं सबसे बेस्ट डील आप लोगों को मिल सकती है दोस्त।